नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा Pooja Designs में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको 34 साइज़ belt blouse की कटिंग आपके साथ SHARE करने वाली हूँ। तो चलिए हम कटिंग स्टार्ट करते हैं। ये मेरा लाइनिंग का फैब्रिक है और ये इसका मेन फैब्रिक है। तो हमारे जो ब्लाउज की तैयार लंबाई है थर्टीन, तो मैं इसको एक इंच बढ़ाकर यहाँ पर ले रही हूँ फोर्टीन इंच। तो इस तरीके से फोर्टीन पर यहाँ पर निशान लगाकर मैंने इसको जो लाइनिंग है उसको डबल फोल्ड कर लिया है और फोल्डेड साइड मेरी साइड है और ओपन साइड उधर है। इस तरीके से मैंने यहाँ जो शोल्डर की जो मेरी लंबाई है मैं यहाँ ले रही हूँ साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच इंच की इस तरीके से आप दो जगह और आर्म होल भी मैं यहाँ पर साढ़े पाँच रखने वाली हूँ। और जो हमारी सीना है थर्टी फोर, तो उसका फोर्थ भाग होगा साढ़े आठ और ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। कमर है हमारी तीस, तो मैं साढ़े सात और प्लस वन इंच की डाट के लिए तो यहाँ साढ़े आठ पर निशान लगाकर डेढ़ इंच इस पर सिलाई मार्जिन के लिए रखती हूँ। इस लाइन से इस लाइन को हमें मिला लेना है। आर्म होल की गोलाई के लिए हम डेढ़ इंच पर आर्म होल की गोलाई देके कर्व से इसे शेप दे लेते हैं। नेक मैं रख रही हूँ ढाई इंच और जो नेक की हमारी बैक साइड की लंबाई है नाइन इंच। नीचे से मैंने इसको तीन इंच पर निशान लगाकर एक बॉक्स बनाना है। इस तरीके से एक बॉक्स बना लें और बॉक्स बनाकर इसमें राउंड शेप इस तरीके से डाल दें। राउंड शेप डालते वक्त यहाँ से हमें थोड़ा सा इस तरीके से यहाँ से इस तरीके से घुमाव करके यहाँ ज़्यादा लेना है थोड़ा, जिससे हमारी फिटिंग अच्छी आती है। और बैक साइड की मैं चार इंच पर जो वन इंच की डाट है उसके लिए निशान लगा रही हूँ। लगभग साढ़े चार से पाँच इंच ये डाट हम लगाते हैं।
और मैं नेक साइड इसको थोड़ा सा शोल्डर इसका डाउन कर लेती हूँ। तो ये बैक साइड की मार्किंग हमारी कंप्लीट हुई, मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। बैक पोर्शन की कटिंग करने के बाद हम अब इधर से जो हमारी खुली हुई साइड है, यहाँ से हम फ्रंट साइड की कटिंग करते हैं। तो ये मैंने इस किनारे पर लगभग चौथा हिस्सा एक इंच का मैंने यहाँ पर लगभग आधे इंच से भी कम एक निशान बना लिया है, हुकाई और हुक पट्टी का। तो अब मैं यहाँ से इसके बाद से ही शोल्डर यहाँ से नापूँगी तो मेरे थे साढ़े पाँच और इस तरीके से ये भी मैंने साढ़े पाँच ले लिए। और साढ़े आठ इंच हमारा सीने का फोर्थ भाग है, मैं इसमें नौ इंच लूँगी क्योंकि हाफ़ इंच की हमारे फ्रंट साइड में जो आर्म होल पर जो डाट डलती है उसमें कपड़ा चला जाता है और फिर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा। अब हमें फ्रंट आर्म होल के लिए अंदर से आधा इंच अंदर इस तरीके से निशान लगाकर एक इंच पर राउंड शेप देनी है। तो एक इंच पर हम इस तरीके से इसको इसमें मिलाते हुए ऐसे राउंड शेप दे देंगे। अब हमें गला रखना है ढाई इंच और फ्रंट का जो मेरा गला है उसकी लंबाई है सात इंच। तो साढ़े सात पे मैंने मार्क किया, हाफ़ इंच शोल्डर में चला जाएगा। साढ़े सात पर मार्क करके एक बॉक्स इस तरीके से बना लें और फिर इसमें राउंड शेप इस तरीके से डाल दें और पाव इंच यहाँ से शोल्डर डाउन अंदर की साइड कर दें। मेरा जो टक्स पॉइंट है वो है साढ़े नौ इंच पर और उसके बाद थ्री इंच पर मैं जो मेन डाट है उसके लिए निशान लगा रही हूँ। इस तरीके से ये दो पॉइंट आ गए हमारे और इन पर सीधी लाइन खींच लिए। अब डाट के लिए मैं यहाँ से थ्री इंच ले रही हूँ। थ्री इंच का हमें मेन डाट डेढ़ इंच की डालनी है तो डेढ़ इंच ये हो गया। हमारी कमर टोटल है तीस इंच, तो साढ़े सात प्लस डेढ़ इंच मेन डाट का प्लस डेढ़ इंच मार्जिन। इस तरीके से हमें सारे मार्क कंप्लीट करके इस लाइन से इस लाइन को मिलाना है। डार्ट के लिए और इसके लिए कपड़ा मार्किंग में ज़रूर ध्यान रख के ही काटें, क्योंकि डेढ़ इंच अगर हम यहाँ पर कम काटेंगे तो हमारे यहाँ से छोटा हो जाएगा। अब यहाँ ये जो डेढ़ इंच की जो डार्ट ली है उसका सेंटर पॉइंट करके हमें यहाँ पर एक टक्स पॉइंट के लिए निशान लगाना है। इससे इसको मिलाकर जो मेन डार्ट का जो पॉइंट है उससे हमें डेढ़ इंच इधर और डेढ़ इंच इधर और आर्म होल के लिए दो इंच पर लेके इस तरीके से निशान लगाने हैं। और ये कमर की साइड जो डार्ट लगती है वो लगभग हमें डेढ़ इंच पर, ऊपर से डेढ़ इंच पर इस तरीके से लगानी है। और कमर की साइड जहाँ हमारा ये जॉइंट होगा बेल्ट, वहाँ से यहाँ से थोड़ा सा इसको लगभग हाफ इंच इस तरीके से लेना है और यहाँ से एक इंच पर तीरे का निशान लगाना है, जो क्रॉस पट्टी हमारी यहाँ पर लगेगी उसके लिए। और इसी में हमें जो हमारा बेल्ट जॉइंट होगा उसके लिए मैं यहाँ से लगभग साढ़े तीन इंच की एक लाइन खींच के इस तरीके से बेल्ट यहाँ से निकाल लूँगी। अब ये फ्रंट साइड की हमारी मार्किंग कंप्लीट होती है और मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। अब फ्रंट साइड की कटिंग करने के बाद ये मैंने बाजू के लिए फोर फोल्ड कपड़ा लिया है जो लाइनिंग में बचा है। बाजू की लंबाई हमारी टोटल चार इंच है, तो मैं यहाँ पर एक इंच बढ़ाकर पाँच इंच पर निशान लगा लेती हूँ। और यहाँ इस पर सीधी लाइन ड्रॉ करके एक हमें तीन इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है और ये लाइन ड्रॉ करनी है। आर्म होल की हमारी जो लंबाई है वो है साढ़े सात इंच, तो मैं यहाँ साढ़े सात इंच पर निशान लगा के इस तरीके से, और डेढ़ इंच हमारा एक्स्ट्रा, इसमें थोड़ा कपड़ा कम है, थोड़ा जॉइंट हमारा लग जाएगा। इस तरीके से स्लीव की आर्म होल की शेप हमें जहाँ हमारा फिटिंग का पॉइंट होता है उसके बाद हमें कर्व में नहीं ले जाके इसको बिल्कुल सीधी लाइन ले जानी है। और बाजू की जो मेरी गोलाई है वो है सिक्स, पूरी राउंड शेप में ट्वेल्व है और मेजर करने में यहाँ हमारी फोर्थ भाग है इसका सिक्स और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा।
इस पॉइंट से इसको मिला लें फिटिंग पॉइंट से। और जो हमारा ये कम यहाँ पड़ रहा है उसके लिए हमें हमारी बाजू की नाप का कोई भी इस तरीके से फोर फोल्ड का कपड़ा लेकर हम इस पे जब यहाँ से ये जॉइंट करेंगे तो ये हमारा यहाँ तक डेढ़ इंच यहाँ तक एक्सटेंड हो जाएगा और फिर ये इसमें इस तरीके से मिलकर ये, ये देखो ये हमारी बाजू की इस तरीके से सेफ आ जाएगी। तो मैं इसको यहाँ पर इसके इसको चार फोल्ड करके यहाँ मैं इसको जोड़ दूंगी। अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। इसको आप जॉइंट करने के बाद इसकी कटिंग कर लें। ये हमारी स्लीव की और ये स्लीव के जो अंदर एक आर्म होल की जो अंदर की गोलाई होती है फ्रंट पोर्शन की, वो हमें इस तरीके से इस पर लगा देनी है। फ्रंट के दो पल्ले उठाकर हमें यहाँ से इसको कटिंग करनी है। इस तरीके से हमारी ये लाइनिंग पर कंप्लीट कटिंग कटिंग होती है। और अब मैं आपको मेन फैब्रिक पर इसकी कटिंग करके दिखाती हूँ। अब ये लाइनिंग को मैंने इस पे जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको उल्टा करके उस पर इस तरीके से सेट कर लिया है। बाजू में फोर फोल्ड पे काटूंगी, इसलिए पहले फ्रंट और बैक पोर्शन काट रही हूँ। तो इस तरीके से हमें रखकर थोड़ा एक्स्ट्रा काटते हुए इसे यहाँ से कटिंग करनी है। हाफ इंच के लगभग हमें मेन फैब्रिक को एक्स्ट्रा काटना है। ये हमारा बैक साइड हो गई और ये फ्रंट की फ्रंट की दोनों साइडें इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी में जो कपड़ा साइड में आता है वो हमारा काफ़ी सारा एक्स्ट्रा कपड़ा होता है, उसमें एम्ब्रॉयडरी नहीं हुई होती, तो उसको हमें हटाकर इस तरीके से कटिंग करनी है। ये हमारा फ्रंट साइड हो गया और ये हमारी बेल्ट हो गई। अब हमें बाजू की कटिंग, ये हमारा बाकी का जो कपड़ा बचा हुआ है इसको हमें फोर फोल्ड करना है। अगर आपका अर्ज में कपड़ा चौड़ा हो तो आप बाजू को फैलाकर इस पर अच्छे से बिछाकर भी आप इसकी एक साथ कटिंग कर सकते हैं। पर ये मेरा अर्ज में कपड़ा कम है, इसलिए मुझे फोर फोल्ड में इस तरीके से करके इसकी कटिंग करनी है। तो इस तरीके से यहाँ से इसको बिल्कुल बराबर कर लें और थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए ही हमें बाजू की कटिंग करनी है। तो ये मैंने इस पे इस तरीके से इसको अच्छे से रख लिया है और फिर इसकी ये कटिंग करते हैं। या फोल्ड साइड को काटते हुए इस तरीके से आप यहाँ से सीधा इस तरीके से काट लें। ये हमारी बाजू हो गई, ये हमारे बेल्ट, ये फ्रंट साइड और ये बैक पोर्शन। इस तरीके से हमारी 34 चेस्ट साइज की belt blouse की कटिंग कंप्लीट होती है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। Thank you for watching.